अपने बयानों को लेकर अक्सर चर्चाओं में रहने वाले सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर ने एक बार फिर कुछ ऐसा कह दिया जिससे वो एक बार फिर सुर्खियों में आ गए। उत्तर प्रदेश की योगी सरकार में मंत्री बनने के बाद ओपी राजभर के तेवर बदल गए। ओपी राजभर ने एक बयान में खुद को गब्बर सिंह बताया और अपने कार्यकर्ताओं को पीला गमछा डालकर थाने जाने की सलाह दी है। राजभर ने खुद की तुलना मुख्यमंत्री से तक कर डाली। ओम प्रकाश राजभर ने कहा कि आप लोगों ने देखा कि मुख्यमंत्री बैठकर ओम प्रकाश राजभर को शपथ दिला रहे थे, हम मंत्री बनेंगे बोला कहा था या नहीं, ललकार कर, कर रहा था कि मंत्री बनेंगे और बनकर दिखाया। आज ओम प्रकाश राजभर के पास वो पावर है जो पावर मुख्यमंत्री के पास है। सुभाषपा प्रमुख ने कार्यकर्ताओं से कहा कि मैं कहता हूं कि किसी थाने पर जाओ लेकिन सफेद गमछा मत लगाओ, हमारी पीले गमछा लगाओ। पीला गमछा लगाकर जब थाने पर जाओगे तब तुम्हारी शक्ल में दरोगा को राजभर ओम प्रकाश दिखेगा, जाकर बता देना कि मंत्री जी ने भेजा है। ओपी राजभर इतने पर ही नहीं रुके, उन्होंने आगे कहा कि दरोगा, डीएम, एसपी में पावर नहीं है कि फोन लगाकर पूछे कि मंत्री ने लोगों को भेजा है या नहीं। शोले में गब्बर सिंह था तो मुझे भी गब्बर सिंह समझ लो। बता दें कि उत्तर प्रदेश में योगी नेट, yogi cabinet का विस्तार मंगलवार को हुआ। कैबिनेट के इस विस्तार में ओम प्रकाश राजभर, बीजेपी नेता दारा सिंह, सुनील शर्मा, रालोद के नेता अनिल कुमार ने लखनऊ के राजभवन में कैबिनेट मंत्री पद की शपथ ली थी। योगी 2.0 का यह पहला कैबिनेट विस्तार है। एनडीए में सुभाषपा और रालोद नए सहयोगी के रूप में शामिल हुए। ओम प्रकाश राजभर का पार्टी सुभाषपा साल 2004 चुनाव लड़ रही है। राजभर ने 2022 के चुनाव में समाजवादी पार्टी से हाथ मिलाया था। इस चुनाव में वह खुद जहूराबाद सीट से मैदान में थे। उन्होंने भाजपा के कालीचरण राजभर को हराकर जीत हासिल की थी। चुनाव में सपा गठबंधन को अपेक्षित सफलता नहीं मिलने के बाद अखिलेश यादव से उनके रिश्ते खराब हो गए, जिसके बाद राजभर सपा गठबंधन से बाहर हो गए। काफी दिन बाहर रहने के बाद एक बार फिर वो एनडीए का हिस्सा बन गए, जिसके बाद हाल ही में उन्हें मंत्री पद से नवाजा गया और उसके बनने के बाद यानी मंत्री बनने के बाद उनके तेवर काफी हद तक बदल गए हैं। बने रहे चैनल के साथ, बहुत बहुत धन्यवाद।